थोड़ा बहुत बालों का टूटना झड़ना तो एक नॉर्मल सा प्रोसेस होता है, लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा hair fall हो रहा है और बहुत सारी चीज़ों को ट्राई करने के बाद भी कोई भी डिफरेंस दिखाई नहीं दे रहा है, साथ ही साथ बालों की लेंथ भी नहीं बढ़ रही है, बाल बहुत ज़्यादा पतले हो चुके हैं, बाल ड्राई रहते हैं, कोई साइन नहीं है, चमक नहीं है, तो आज का वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, क्योंकि मैं आज आपको कुछ ऐसा ही बताने वाली हूँ। इसका इस्तेमाल आपका एक तो hair fall को कंट्रोल करता है, साथ ही साथ बालों की ग्रोथ को ये तेज कर देता है, बाल बहुत ज़्यादा घने होने लगते हैं, मोटे होने लगते हैं और आपके बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है, हेल्दी बनाता है। नमस्ते दोस्तों, वेलकम करती हूँ आपको एक बार फिर से pink she पर। चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को अभी लाइक भी जरूर कर देना। तो मैं यहाँ पे जो सबसे पहली चीज़ ले रही हूँ वो है मेथी दाना यानी कि फेनुग्रीक सीड। तो मैंने यहाँ पे ब्लेंडर का ही इस्तेमाल किया, इसी के अंदर मैं दो चम्मच मेथी दाना को डाल रही हूँ। इसके बाद में जो अगली चीज़ इस मेथी दाना के अंदर हम मिक्स करने जा रहे हैं वो है कलौंजी। कलौंजी को नाइजेला सीड्स भी बोला जाता है। तो इसको भी मैं दो चम्मच ले रही हूँ, दोनों सीड्स हमको दो दो चम्मच ले लेने हैं यहाँ पे। मेथी कलौंजी के बारे में तो आपको पता ही होगा कि ये हमारे बालों के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इसके बाद में जो अगली चीज़ हमको इसके अंदर मिक्स करनी होगी वो है काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर। तो मैं यहाँ पे लगभग पच्चीस से तीस काली मिर्च मैंने यहाँ पे ली हुई है। दो दो चम्मच कलौंजी मेथी के साथ में पच्चीस से तीस काली मिर्च को आप ऐड कर लीजिए। अब जो अगली चीज़ हमें इसके अंदर मिक्स करनी होगी वो है तेज पत्ता यानी कि वे लीव्स। ये मैंने कम से कम छः सात इसके अंदर तेज पत्ते ले लिए हैं और इसको भी इन सभी चीज़ों के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये जो चीज़ें हैं इनको हमें करना होगा ब्लेंड। तो थोड़ी देर के लिए लगभग पंद्रह से बीस सेकंड के लिए इनको अच्छे से आपको चला लेना होगा, ग्राइंड कर लेना होगा, थोड़ा सा दरदरा सा ही पाउडर बनाना होगा, एकदम से बारीक सा पाउडर मत बनाइए। तो इस तरह से हमने इन सभी चीज़ों को अच्छे से पीस लिया है। इनको थोड़ा सा मोटा ही रखा है, एकदम से बारीक सा पाउडर नहीं बनाया है। इसके बाद में कोई कढ़ाई या फिर पैन ले लीजिए और इसको एकदम से स्लो फ्लेम पर रख दीजिए गर्म करने के लिए। अब हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं जो हमने ये पाउडर बना के तैयार किया था उसको हम इसके अंदर डाल देंगे और इसके बाद में हमें इसके अंदर ऐड करना होगा कोई भी ऑयल। मैं यहाँ पे कोकोनट ऑयल का यूज कर रही हूँ, आप अपनी मर्जी से तिल का तेल भी ले सकते हैं, ऑलिव ऑयल ले सकते हैं, कोकोनट ऑयल ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वो वाला ऑयल ले लीजिए और उस ऑयल को इसके अंदर डाल दीजिए। मैंने यहाँ पे हंड्रेड एम एल यानी कि लगभग सौ ग्राम कोकोनट ऑयल ले लिया है और इसको स्लो फ्लेम पे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। चम्मच से चलाते रहेंगे और इस इन सभी चीज़ों को इस ऑयल के अंदर अच्छे से पका लेंगे, जिससे कि ये जो चीज़ें हम इस्तेमाल कर रहे हैं इनकी सारी क्वालिटीज़ हमारे ऑयल के अंदर आ जाएंगी। और ये चीज़ें जो हमने ऐड की जैसे कि मेथी दाना, कलौंजी और काली मिर्च, तेज़ पत्ता, ये क्या है ना, ये हमारे बालों की ग्रोथ को तेज़ कर देते हैं, बालों का टूटना झड़ना रोकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। हमारे स्कैल्प का जो ब्लड सर्कुलेशन होता है उसको ये अच्छा कर देते हैं, इसकी वजह से बालों की ग्रोथ भी अच्छी हो, तेज़ हो जाती है।
साथ ही साथ में बालों में ये नेचुरल शाइन भी ऐड कर देते हैं और बहुत ज़्यादा बालों को हेल्दी और मजबूत भी बनाते हैं। तो इसको चम्मच से चलाते हुए आपको लगभग पाँच से सात मिनट के लिए पकाना है एकदम से लो फ्लेम पे। जब ये चीज़ें सभी अच्छे से भुन जाएं, इनकी काफ़ी अच्छे से स्मेल आने लगती है जब ये भुन जाती हैं, तो तभी आपको गैस को कर देना होगा ऑफ और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। किसी स्ट्रेनर की मदद से आप इस ऑयल को छान के अलग कर लीजिए और इस ऑयल को आप एक बार बनाने के बाद में तीन से चार महीने तक आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होता है। और इसको लगाने का तरीका सिर्फ ये ही है कि जब भी बालों को आपको धुलना हो उससे एक रात पहले इस ऑयल की अपने बालों में अच्छे से मसाज करिए और अगली सुबह अपने बालों को शैम्पू से धुल दीजिए। ये जादुई ऑयल आपके बालों की सारी समस्याओं को ख़त्म कर देगा और आपके बाल बनेंगे हेल्दी, लंबे, काले, घने। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और pink she channel को सब्सक्राइब जरूर करना।